कि एलो वेल्कम दोस्टों में हूं किश्यू और आप देख रहे हैं रादे बीच और आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आप से बात करने वाले ओपो एफ 15 के कुछ फीचर्स के बारे में तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखो और आप हमारी चैनल पे नए हो तो प्ल कि अपको सबसे पहले जाना होगा सेटिंग्स में और सेटिंग्स में आपको निच्चे की तरफ देखने को मिलेगा श्लीप स्क्रीन तो यहां पर सिंपल यापको क्लिक करना है दोस्तों तो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह को यूजर मेन्यू जो अब जो कु आपको अन कर देना इस दोनों को तो यसे अब तीन उंगलियों स्वाइब करोगे यहां पर फ्रेंड्स जैसा कि मैं कर रहा हूँ अभी तीन उंगलियों से स्वाइब करना है तो कुछ इस तरह का एन्यूशन अपके सामने देखेगा जो मेन्यूस है हमारे वो सब नीचे सो करेंगे और उपर हमारा कुछ भी काम चल रहा है इंटरनेट चला रहा है वाट्साप फेस्बूक इंस्टागरम कुछ भी तो आप दोनों एपस एक साथ यूज़ कर सकते हो दोस्तों तो ओपो एप 15 का यह फीटर्स मुझे अच्छा लगा और यहां से आप सिंपल ही ऐसे क तो आपको सिंपल ही जाना है निच्छे की तरफ और यहां पे लिखा हुआ है एडिशनल सेटिंग तो यहां पे फ्रेंड्स आपको देखने को मिल रहा है निच्छे OTG Connect तो फ्रेंड्स अगर आप इस मोबैल में OTG चलाना चाहते हो तो यहां पहले उसको इनेबल कीजिए फिर यहां पे OTG लगाओ फिर ही आपका OTG सपोर्ट करेगा अधर्वाइस नहीं करता इसमें सपोर्ट और चलते दूसरे फिचर की तरफ तो आपको जाना होगा सेटिंग फिर यहां पे आपको दिख रहा है स्मार्ट सर्वीज तो फ्रेंड्स ओपो एफ 15 का यह सबसे स्मार्ट फीचर्स आप कह सकते हो इस मोबाइल में यही खास फीचर्स है तो आप इसको सिम्पली क्लिक करोगे तो आपको यहां पे देखने को मिलता है स्मार्ट ड्राइविंग इसको आपको इनेबल कर देना है तो कुछ इस तरह ओन लिखा हुआ आपके सबने शोग करेगा तो इसको अन करने से क्या होगा फ्रेंड्स तो आपका कभी ड्राइव कर रहे हो तो यह बहुत ही यूसफूल होने वाला है इसको आप अन कर दोगे अगर आपकी कार में ब्लिथूट है तो यह आटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा आप लिखा हुआ देख सकते हो दुसरे features की तरप तो simply आपको निचे से स्वाइब करना है तो यहां पे यह जो लिखा आप देख सकते हो night set क्या लिखा है तो इसको आपको simply यासे click करना है click करते ही friends आपकी जो screen color tone है वो कुछ इस तरह से yellow में show करने लगेगा तो आपको इसे ज्यादा बढ़ा सकते हो जितना आपके हिसाब से रखना दख सकते हो अगर आप night mode चाहते हो तो यहाँ से लिखा है night insert तो आपको एसे टच करोगे तो आपका mobile या जो night mode में हो जाएगा मतलब आप रात को font ज्यादा यूज करते हो तो object लिए आपको यह चीज करनी चाहिए और चलते है दूसरे features की तरह तो आपको simply यहां से आप देख सकते हो सारे features यहें पर अवी लेबल है flight mode, vibration, torch यह सब तो आप जानते ही होगे तो मुझे बताने की जरूरत नहीं one hand mode, hotspot, assistant bell, screen recorder तो friends आजके इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो please like करना, share करना और comment में जरूर बताना कैसा लगा thank you so much, bye bye